जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC MTS 2023 से रिलेटेड। यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि सेशन फर्स्ट और सेक्शन सेकंड एक साथ होगा, अलग अलग होगा, या पहले सेशन फर्स्ट का रिजल्ट आएगा उसके बाद सेशन सेकंड की फिर से एग्ज़ाम डेट आएगी, तो दोनों एक साथ होंगे या अलग अलग, इसके बारे में हम आपको बिल्कुल फुल इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहता हूं कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं ये एग्ज़ाम पैटर्न दिया गया है। यहाँ पे session first and session second. First में मैथ और रीजनिंग आएगी, सेकंड में जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश आएगी। 45 मिनट का टाइम मिलेगा फर्स्ट के लिए, 45 मिनट का सेकंड के लिए। पहले में एक सौ सॉरी चालीस क्वेश्चन होंगे जो कि 120 नंबर के होंगे, एक क्वेश्चन तीन नंबर का होने वाला है। सेकंड में टोटल 50 क्वेश्चन होंगे जो कि 150 नंबर के होंगे, यानी कि एक क्वेश्चन तीन नंबर का होने वाला है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि 45-45 मिनट का टाइम मिला है। अब आप मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। पहला सेशन जो है, पहले सेशन में आपको 45 मिनट का टाइम दिया जाएगा। आपकी डिस्प्ले से 45 मिनट का टाइम चलेगा। सेशन फर्स्ट में आपको 40 क्वेश्चन दिए जाएंगे। ये 40 क्वेश्चन आपको करने हैं मैथ और रीजनिंग के। आपको अगर आप you are से हैं तो आपको 30% नंबर चाहिए होंगे। ओबीसी या ईडब्ल्यूएस है तो आपको 25% नंबर चाहिए पासिंग मार्क जो है। और अगर आप SC ST other category से हैं तो 20% चाहिए होंगे नंबर। तो यहाँ पे देखा जाए आप लोगों को क्या है कि ये केवल क्वालिफाई करना है। आप मान लीजिए ओबीसी से हैं और आप यहाँ पे दस सॉरी यहाँ पे आप 25% नंबर लेके आ जाते हैं। अब आप 120 का 25% निकाल के देख लीजिएगा, 30 नंबर लेके आ जाते हैं इस वाले सेक्शन में, टोटल 30 नंबर। 120 में से अगर आप 30 नंबर लेके आ जाते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा इस वाले सेशन में। इस सेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं है। तुरंत जैसे ही आप इन 40 क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेंगे 45 मिनट के बाद, 45 मिनट से पहले पहले, जस्ट 45 मिनट कंप्लीट होते ही आपका सेशन सेकंड ओपन हो जाएगा। फिर आपको ये सेशन करना है जिसमें जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश पूछी जाएगी। इसमें आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 45 नंबर का समय दिया जाएगा, 45 मिनट का समय मिलेगा। अब जो आपका सेशन फर्स्ट हो गया, मान लीजिए आपने 120 में से अगर 110 नंबर लेके आ गए तो इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप इसमें कितने भी नंबर लेके क्यों ना आ जाएं। जो फ़र्क पड़ेगा वो पड़ेगा केवल इस वाले नंबर से, अवेयरनेस वाले से और इंग्लिश वाले से। यहीं से मेरिट बनेगी। अब यहाँ से आप 50 में से, सॉरी यहाँ पे 150 का है तो 150 में से कितने जितने अधिक नंबर ला सकेंगे वो आपकी मेरिट डिसाइड करेगा, यही नंबर आपकी मेरिट बनाने वाले हैं। ऊपर वाले नंबर से कोई भी मतलब नहीं है। और जो समय है वो सेशन फर्स्ट का समय सेशन फर्स्ट में यूज़ होगा, सेशन सेकंड का समय सेशन सेकंड में यूज़ होगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इसके अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.